हेलो विद्यार्थियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का मोस्ट वेलकम आपके अपने यूट्यूब चैनल ART GANGA में। विद्यार्थियों, आज 31 दिसंबर 2023 जा रहा है और एक नया वर्ष 2024 में आप प्रवेश करने जा रहे हैं। 2024 के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप 2024 में ढेर सारी उपलब्धियाँ प्राप्त करें, सफलता प्राप्त करें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपने वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जो हम लोग प्रश्न पत्र सॉल्व कर रहे हैं उसी श्रृंखला में बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर 76 सॉल्व करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए ART GANGA में। निश्चित रूप से विद्यार्थियों, यहाँ ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे जो परीक्षा में संभावित होते हैं पूछे जाने के लिए। ऐसे क्वेश्चनों का कलेक्शन और कहीं नहीं होगा। विद्यार्थियों जानते हैं अनुभव बहुत बड़ी चीज़ होती है, ज्ञानी बहुत हैं और अनुभवी भी बहुत हैं। अनुभव बहुत कुछ हमें सिखाता है। तो विद्यार्थियों, चैनल को जिन विद्यार्थियों ने सब्सक्राइब ना किया हो वे कर लें और क्वेश्चन नंबर 76 हमारे साथ सॉल्व करें। मालती माधव को किसने लिखा है? मालती माधव एक ग्रंथ है, उसके लेखक को पूछा जा रहा है किसने लिखा है। बाणभट्ट, आचार्य माधव, दामोदर गुप्त या भूपति। तो विद्यार्थियों, मालती माधव के लेखक कौन है? भूपति हैं। अभिलाषा, एकाग्रता, प्रसार किन रेखाओं का सार है? अभिलाषा, एकाग्रता, प्रसार किन रेखाओं का सार है? एक पूंजी रेखाएँ, चक्राकार रेखाएँ, प्रवाही रेखा, कर्णवत रेखा। तो विद्यार्थियों, एक पूंजी रेखाएँ जो हैं वो अभिलाषा, एकाग्रता, प्रसार इन सबको दर्शाती हैं। अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस आपको परीक्षा में मिल जाएँगे। आलिव किन दो रंगों के मिश्रण से बनता है? आलिव रंग है, तृतीयक रंग है, ये किन दो रंगों के मिश्रण से बनता है? बैंगनी व नारंगी, बैंगनी व हरा, नारंगी व हरा, बैंगनी व काला। तो विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर है बैंगनी व हरा। अगला प्रश्न है, सक्रियता, आकर्षणता, प्रेम, तीव्रता ये सब किन रंगों के गुण हैं? लाल, पीला, काला, नीला। तो विद्यार्थियों, लाल जो है वो सक्रियता, आकर्षणता, प्रेम, तीव्रता इन सब का गुण लाल रंग प्रदर्शित करता है।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 80 देखिएगा। यदि एक चित्र में अनेक रंगों का प्रयोग होता है तो वह योजना कहलाती है। क्या कहलाती है? पॉलीक्रोम कहलाती है, मोनोक्रोम कहलाती है, डाईक्रोम कहलाती है या ट्राईक्रोम क्रोम कहलाती है। तो विद्यार्थियों, पॉलीक्रोम बहुवर्णी योजना इसे कहते हैं। एक रंग से अधिक रंगों का प्रयोग बहुवर्णी योजना कहलाती है, जिसे हम इंग्लिश में पॉलीक्रोम कहते हैं। अगला प्रश्न है, सूर्य मंदिर भारत में कहाँ स्थित है? अहमदाबाद, कोणार्क, पंजाब या पुरी? तो विद्यार्थियों, सूर्य मंदिर कोणार्क में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 82 देखिएगा, रंग के हल्के और गहरेपन को क्या कहते हैं? रंग के हल्के और गहरेपन को तान कहते हैं या मान कहते हैं या रेखा कहते हैं या रंग कहते हैं? तो विद्यार्थियों, रंग के हल्के और गहरेपन को तान कहते हैं, टोन जिसे हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 देखिएगा, जिन रंगों को आंखों से देखने में परेशानी हो वे रंग कहलाते हैं। कोमल रंग, काला रंग, प्राथमिक रंग या कठोर रंग? तो विद्यार्थियों, वे रंग कठोर रंग कहलाते हैं। प्रश्न नंबर 84 देखिएगा, होकुसाई निपुण हैं। होकुसाई किस विद्या में निपुण हैं, किस विद्या में काम करते हैं विधा में? Engraving prints, intaglio prints, wood cut prints या ड्राई पॉइंट एचिंग में काम करते हैं। तो होकुसाई जो है वो वुड कट प्रिंटिंग प्रेस में काम करते हैं। स्पेक्ट्रम में कितने रंग होते हैं? स्पेक्ट्रम में कितने रंग होते हैं? नौ, पाँच, दस या सात? तो विद्यार्थियों, सात रंग होते हैं। क्वेश्चन नंबर 86 देखिएगा, वह स्थान जिसके अभाव में रचना करना असंभव है, धरातल, प्रकाश पूंजी, रेखा या रंग? तो विद्यार्थियों, वह धरातल स्थान होता है जिसके अभाव में रचना करना असंभव होता है। क्वेश्चन नंबर 87 देखेंगे। ऐसे ढेर सारे प्रश्नों को पाने के लिए आप ART GANGA चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए और हमारी क्लासेस ज़रूर ज्वाइन करिए। नया बैच शुरू हो रहा है और ढेर सारी सुविधाएं हैं विद्यार्थियों। एक बार ऑफिस के नंबर पे संपर्क जरूर करिएगा, बात करिएगा, आपकी सारी समस्याओं का समाधान ART GANGA के पास है। क्वेश्चन नंबर 87 देखिएगा, प्रकाश पूंजी कितने प्रकार की होती है? 87 क्वेश्चन नंबर, प्रकाश पूंजी कितने प्रकार की होती है? विद्यार्थियों, आठ प्रकार, छह प्रकार, दो प्रकार या चार प्रकार? तो प्रकाश पूंजी दो प्रकार की होती है। अच्छा प्रश्न है, ऐसे प्रश्नों को मैं चैलेंज करती हूँ कि कोई भी चैनल नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि एक दूसरे की नकल ही लोग करते हैं, खुद मेहनत नहीं करते हैं और मेहनत करने से बहुत कुछ ज्ञान होता है विद्यार्थियों। खडांग का आखिरी अंग कौन सा है? खडांग का आखिरी अंग वर्णिका भंग, भाव, लावण्य योजना, सादृश्य। तो खडांग का आखिरी अंग है वर्णिका भंग। असंबद्ध बताइए, विद्य, अविद्य, सत्य या रस? तो विद्यार्थियों, विद्य, अविद्य, रस और धूली ये एक ही एक ही, एक से ही संबंधित है और सत्य अलग है। तो यहाँ राइट आंसर असंबद्ध सत्य होगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 90 देखिएगा। सर्वप्रथम रूप का परिचय होता आँखों से होता है, यह बात किसने कही है? सर्वप्रथम रूप का परिचय आँखों से होता है, यह बात किसने कही है? अवनींद्रनाथ टैगोर ने, हीगल ने, नारायण मुनि ने या यशोधर पंडित ने? तो विद्यार्थियों, अवनींद्रनाथ टैगोर ने ये बात कही थी, सर्वप्रथम रूप का परिचय आँखों से होता है। क्वेश्चन नंबर 91 देखिएगा, प्रकट और प्रच्छन्न किसके रूप हैं? भाव, रेखा, रंग या रूप? तो विद्यार्थियों, प्रकट और प्रच्छन्न जो हैं वो भाव के रूप हैं। क्वेश्चन नंबर 92 देखिएगा, बर्तनों के कलाकार कहे जाते हैं, बर्तनों के कलाकार कहे जाते हैं अतुल डोडिया, सुबोध गुप्ता, विवान सुंदरम या भूपेन खक्कर। तो विद्यार्थियों, बर्तनों के कलाकार सुबोध गुप्ता कहे जाते हैं। एक्वाटिंट पद्धति के जन्मदाता हैं। 93 क्वेश्चन, एक्वाटिंट पद्धति के जन्मदाता हैं गोया, देलाक्रा, अग्र, ओनेरे दोमी। तो विद्यार्थियों, गोया एक्वाटिंट पद्धति के जन्मदाता हैं। शांति निकेतन में एक अतिथि अध्यापक के रूप में किसने कार्य किया? तैयब मेहता, नंदलाल बोस, रामकिंकर बैच या विनोद बिहारी मुखर्जी? तो विद्यार्थियों, शांति निकेतन में एक अतिथि अध्यापक गेस्ट फैकल्टी में काम करने वाले तैयब मेहता हैं। Question number 95, frieze of life series के चित्रकार हैं Erich Heckel, Edvard Munch, Wassily Kandinsky या टर्नर। तो विद्यार्थियों, फ्रीज ऑफ लाइफ सीरीज बनाया है एडवर्ड मुंक ने। क्वेश्चन नंबर 96 देखिएगा, टिंट को कहते हैं, टिंट को क्या कहते हैं? तान, मान, आभा या दृश्य। तो टिंट को क्या कहते हैं? आभा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 97 देखिएगा, ग्रुप 1890 का सबसे मुखर और दहाड़ता हुआ विद्रोही कलाकार कौन था? बहुत अच्छा प्रश्न है। हिम्मत शाह, गणेश पाइन, जगदीश स्वामीनाथन या जगमोहन चोपड़ा? तो विद्यार्थियों, हिम्मत शाह हैं जो ग्रुप 1890 के विद्रोही कलाकार थे। क्वेश्चन नंबर 98 देखिएगा, अद्भुत रस कौन सा है? अद्भुत रस कौन सा है? लाल, नीला, सफेद या पीला? तो विद्यार्थियों, अद्भुत रंग जो है वो लाल, नीला, सफेद, पीला में कौन सा आंसर है? अद्भुत पीला रंग होता है। मंजीत बाबा के गुरु कौन थे? मंजीत बाबा के गुरु कौन थे? जगदीश स्वामीनाथन, जग्गू भाई शाह, हिम्मत शाह, कृष्णा रेड्डी। तो विद्यार्थियों, मंजीत बाबा के गुरु रहे जगदीश स्वामीनाथन। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखिएगा, ललित कलाएँ कितने प्रकार की होती हैं? तीन, चार, दो, पाँच। तो ललित कलाएँ पाँच प्रकार की होती हैं। विद्यार्थियों, ऐसे ढेर सारे क्वेश्चंस पाने के लिए आप ART GANGA चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और यहाँ से जुड़े रहें, यहाँ पढ़ें, क्योंकि यहाँ जो भी क्लासेस चलती हैं बहुत ईमानदारी के साथ, जो भी कंटेंट्स हैं वो बहुत ही सरल, सहज और शत प्रतिशत सही कंटेंटों के साथ आपको पढ़ाया जाता है, क्योंकि ART GANGA मेहनत करता है, क्योंकि ART GANGA खुद परीक्षा देता है, खुद पास करता है, खुद अपने स्टूडेंटों को पास कराता है। आप देखिए विद्यार्थियों कि आप हमारे चैनल पर ही देख लीजिए कि कितने वीडियोस, कितने रिजल्ट्स पड़े हुए हैं। हर परीक्षा में लगभग आपके ART GANGA से बहुत सिलेक्शन होते हैं। क्यों होते हैं उसका आपको कारण पता है, क्योंकि आपका, आपके साथ ART GANGA भी मेहनत करता है, सही मार्ग दिखाता है, सही रास्ता दिखाता है। क्योंकि किसी भी मंजिल को पाने के लिए, मंजिल को पाने के लिए सीधे रास्ते की आवश्यकता होती है और यह रास्ता दिखाता है आपको ART GANGA चैनल। क्योंकि ART GANGA खुद इन रास्तों पे चल चुका है, इसलिए ART GANGA से बेहतर कोई नहीं। ये हम एक बार नहीं हजार बार कहते हैं। हंड्रेड परसेंट सफलता के साथ आप हमारी क्लास ज्वाइन करिए, जो कि नया बैच शुरू हो रहा है विद्यार्थियों। नया बैच पाँच जनवरी से शुरू हो रहा है और बहुत सी सुविधाओं के साथ शुरू हो रहा है। पाँच जनवरी और जब भी आप कहीं भी पढ़ें, जिस दिन से नया बैच शुरू हो उसी दिन से आपको पढ़ना चाहिए। पाँच जनवरी नया बैच प्रारंभ हो रहा है। इस बैच को ज्वाइन करें, तत्काल ज्वाइन करें विद्यार्थियों। बहुत ढेर सारी सुविधाएँ हैं। अगर आप चाहते हैं तो फीस एक बार में, दो बार में, तीन बार में या महीने के हिसाब से भी आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। एक बार करके तो देखिए, ART GANGA से जुड़ के तो देखिए विद्यार्थियों, बहुत बढ़िया क्लासेस, बहुत अच्छे कंटेंट्स और ढेर सारा मैटर और बहुत ही सरल भाषा में, क्योंकि हम खुद पढ़ते हैं, खुद पढ़ाते हैं। और इस नंबर पे आप संपर्क करें eight five four five double zero double four six seven. ये ऑफिस के नंबर पे संपर्क करके आप न्यू बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो एक महीने के लिए फ़ीस बताई गई है, ये मात्र एक जनवरी तक ही रहेगी और बाकी फ़ीस दो शिफ्ट में ही है। बाकी फीसेस दो शिफ्ट में है, लेकिन दो दिन की छूट है। दो दिन में आप चाहें तो महीने के हिसाब से, चार महीने के हिसाब से पेमेंट कर सकते हैं। सिर्फ दो दिन के लिए ही ये मौका दिया गया है और आप क्लास को ज़रूर ज्वाइन करें। धन्यवाद विद्यार्थियों, ऐसे पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बहुत जल्द। नमस्कार।